nainital के ओखल कांडा में लाखों रुपयों से बना पशु चिकित्सालय अब हो रहा है खंडर में तब्दील, रो रहा अपनी बदहाल स्थिति पर। जी हां, हम बात कर रहे हैं उत्तराखंड के nainital जिले के विकासखंड ओखल कांडा के काला आगर में लाखों रुपए से बने पशु चिकित्सालय की, जहां ना तो कोई पशु चिकित्सक है, ना ही पशुओं के लिए इलाज की कोई सुविधा। बस है तो खंडर में तब्दील होती चिकित्सालय की इमारत और जमीन पर 4 से 5 फुट लंबी घास। नमस्कार, आप देख रहे हैं UK 24x7 news. वहीं पूरी खबर देखने से पहले हमारे चैनल UK24x7 news dot com को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर दें और फेसबुक पर फॉलो करना ना भूलें। आपको बता दें कि जब से काला आगर ओखल कांडा में यह पशु चिकित्सालय बना है, तब से आज तक यहां पर ना तो किसी पशु चिकित्सक की तैनाती हुई है और ना ही कोई अन्य कर्मचारी की स्थायी पोस्टिंग हुई है। आलम यह है कि आज तक मुख्य गेट में बिल्डिंग बनने के बाद से ही ताला लटका हुआ है, जिसे अब जंग भी लग चुका है। वहीं गेट के बाहर 4 से 5 फीट ऊंची घास जम गई है। वहीं स्थानीय जनप्रतिनिधियों का कहना है कि जब से यह अस्पताल बना है तब से ही यहां पर कोई नहीं आया और शासन प्रशासन को बताने के बाद भी किसी ने उनकी आवाज नहीं सुनी। इसी कारण लाखों रुपए से बनी अस्पताल की बिल्डिंग वीरान पड़ी हुई है। आपको बता दें कि यहां पर दूर दूर तक कोई पशु चिकित्सालय नहीं है, जिस कारण किसानों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। वहीं मेडिसिन और डॉक्टर के अभाव में कई बार मवेशियों की मृत्यु हो जाती है, जिस कारण किसानों को मुख दर्शक बनकर खामियाजा भुगतना पड़ता है। वहीं स्थानीय जनप्रतिनिधियों का कहना है कि यहां पर जल्द से जल्द अस्पताल नहीं खोला गया तो वह जन आंदोलन करने के लिए मजबूर होंगे, जिसकी संपूर्ण जिम्मेदारी सरकार की होगी। वहीं हमारा भी उत्तराखंड के पशुपालन मंत्री saurabhbahuguna से निवेदन है कि कृपया अपने विभाग की सुध लेते हुए अधिकारियों को नींद से जगाएं। देखिए पूरी खबर वेद प्रकाश आर्य की UK24x7 के लिए भीमताल से।
स्वागत है आपका UK24x7 News में। मैं भीमताल से वेद प्रकाश आज ओखलकांडा के QUAIRELLA में उपस्थित हूँ। QUAIRELLA ये काला आगर का इलाका है और यहाँ पर एक पशु अस्पताल है। मैं कैमरामैन को बोलूँगा कि थोड़ा सा इधर को दिखाइए। ये पशु अस्पताल जब से बना है तब से इसमें घास ही जमी है और ये बिल्डिंग भी अंदर ये ताला लगा हुआ है और इसमें आगे जाकर के थोड़ा सा दिखाइए अंदर, और ये घास नीचे की वो भी दिखा दीजिए कि ताला भी लगा हुआ है इसमें। और जो है यहाँ की स्थिति जो है बड़ी ही गंभीर है और क्या कह सकते हैं कि इतनी बड़ी जो है कम से कम नहीं भी तो पाँच पाँच छः छः फुट की यहाँ पर घासें जमी पड़ी हैं। काला आगर के यहाँ पर प्रधान जी भी मेरे साथ में हैं और जो डी कॉलेज के जो पूर्व अध्यक्ष हैं कमल मेवाड़े जी, वो भी यहाँ पर मेरे साथ उपस्थित हैं। प्रधान जी, आप जो है पहले तो अपना शुभ नाम बताइएगा।
मैं राम सिंह मेवाड़ी, ग्राम प्रधान कालागर।
हाँ ये आ, आप हैं राम सिंह मेवाड़ा जी, ग्राम प्रधान कालागर। सर ये ये, ये पशु अस्पताल जो है कब बना था और तब से इसमें क्या कोई अभी तक कोई स्टाफ आया ही नहीं क्या?
ये पशु अस्पताल जो न्याय पंचायत कालागर का पशु अस्पताल है, न कि कालागर QUAIRELLA का, पूरे न्याय पंचायत का है।
जी।
ये 2018, 17-18 में लगभग बना था। तब से एक परमानेंट एक आई, एक कोई पशुधन प्रसार अधिकारी लेडीज आई, वो भी 3-4 महीने रुकी। उसके बाद 2000 लगभग 3-4 साल से यहाँ कोई भी परमानेंट स्टाफ नहीं है। इस, अ, 3-4 बार हमने लेटर दे दिए विभाग को। विभाग कहता है कि स्टाफ की कमी है और एक स्टाफ है पशुधन प्रसार अधिकारी, उसके पास ओखलकांडा, नाई, डालकंडिया और कालागर है बताते हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल स्टाफ की कमी है, जबकि हमारा गांव या हमारा न्याय पंचायत पूरा कृषि क्षेत्र और पशुपालन क्षेत्र पर ही यहाँ के लोग निर्भर हैं। बहुत सारी बीमारियाँ चली बीच में, जैसे ये लंपी रोग चला और कितने सारे रोग चले। बहुत से पशुपालक परेशान होते हैं, बहुत से पशुपालकों के जानवर बीमारी के चलते चलते मर जाते हैं, जिनका कोई परमानेंट इलाज नहीं हो पाता है। जबकि हॉस्पिटल बना है यहाँ पे, सरकार ने इतना पैसा खर्च कर रखा है, लेकिन स्टाफ नहीं है। खाली गवर्नमेंट के पैसे का मिसयूज हो रहा है। जब तक यहाँ पर कोई परमानेंट स्टाफ नहीं आएगा तब तक हम लोगों की समस्या या मेरे गाँव वासियों की या क्षेत्रवासियों की समस्या दूर नहीं हो सकती है। मैं
ये एक न्याय पंचायत का एक हॉस्पिटल है। मैं कैमरामैन को बोलूँगा कि थोड़ा सा इधर को दिखाइए। ये अंदर को जाने वाले रास्ते में कम से कम ये घास है। अब आप अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ की जो परिस्थिति है वो क्या होगी। जो ये इलाका है काफ़ी दूरस्थ इलाका है और यहाँ पर जो है भले ही पूरा स्टाफ ना हो, कम से कम कुछ तो हो। पहाड़ी में एक किस्सा कहते हैं, नहीं मामा से एक कानाई मामा है। मामा कहने के लिए तो है, अगर यहाँ पर एक कोई भी स्टाफ होता तो छोटी मोटी बीमारियों को, वो पशुओं की छोटी मोटी परेशानियों को तो दूर कर सकते हैं। सर, क्या आपने अभी तक जो है लिखित रूप में स्थानीय प्रशासन को, फिर हमारे माननीय विधायक जी के माध्यम से ये आवाज़ उठाई है?
बिल्कुल, ये हर क्षेत्र पंचायत की जो हमारी बैठक होती है उसमें भी हम ये मुद्दा रखते हैं और वैसे भी ये पशुपालन विभाग को भी हम दे चुके हैं लिखित में। तब से आज तक खाली आश्वासन दिया जाता है, कोई भी स्टाफ नहीं आया अभी तक।
तो आपका कहने का मतलब है कि आश्वासन पे आश्वासन मिलते रहे हैं और अभी तक कार्रवाई कुछ नहीं हुई है। आप हैं कमल मेवाड़ी जी, जो कि यहाँ के जो समाज सेवी भी हैं और काफ़ी एक्टिव लगते हैं, यंग हैं। क्यों आपको भी इस बात की जानकारी होगी क्योंकि आप भी इसी क्षेत्र के हैं, इन्हीं गाँव से आप भी पढ़ कर के आगे आए हैं। तो आप आपकी तरफ से कभी कोई ऐसा ये मुद्दा उठाया क्या?
सर हाँ, हमने ये बुद्ध मुद्दा उठाया सर। हमने डीएम साहब को भी अवगत कराया था और हमने शिक्षा ये चिकित्सा विभाग में भी, पशुपालन विभाग में हमने ये लेटर दिया था। जब ये एलपी ये रोग आए थे बीच में तो हमने विभाग को लगाया कि उन्होंने दो बार यहाँ गाड़ी भेजी। उसके बाद उनका कहना था कि हम यहाँ पे एक न एक कर्मचारी भेजेंगे, लेकिन यहाँ पे कोई भी कर्मचारी नहीं भेजा गया यहाँ पर। तो
जो अभी तक जो है जितनी भी यहाँ पर लोगों ने अपनी समस्याएँ उठाई हैं उस पर विभागों द्वारा कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है, इसीलिए आज यहाँ पर लोगों में एक रोष व्याप्त है ताकि कम से कम जो यहाँ की जो मूलभूत सुविधाएँ हैं उनसे लोग वंचित हैं। इंसान तो इंसान क्या पशु भी जो है अपनी मूलभूत सुविधाओं से कुछ वंचित हैं। तो सर जैसे कि एक चीज़ मैं और आपसे जानना चाहता हूँ कि ये 2018 में जैसे प्रधान जी ने बताया कि हॉस्पिटल खुला था, तो वो भी ऐसे ही नहीं खुला होगा, उसमें भी लोगों ने संघर्ष किया होगा तब जाकर के ये अस्पताल यहाँ पर आया होगा। तो मतलब उसके बाद एक बार सुनने में आया है कि एक बार एक जो है वो लेडी डॉक्टर यहाँ पर थी, लेडी डॉक्टर थी या जो भी था, फार्मासिस्ट, दो दो महीने तीन महीने रही, तो उसके बाद वो चले गई, तो उसके बाद मतलब कभी भी कोई संज्ञान नहीं हुआ।
सर उसके बाद हमने संज्ञान काफ़ी लंबे समय तक हमने बात की, डीएम साहब से भी की और हमने ये पशुपालन विभाग से भी हमने बात की। हल्द्वानी कैंप में हम खुद जाके हमने कहा था उनसे, तो उनके द्वारा हमें रिसीविंग दी गई कि उनके द्वारा यहाँ पे गाड़ियाँ भी दो बार गाड़ी भेजी गई थी, लेकिन जब लंबी बीमारी उसमें कई लोगों के गाय भैंसें मरी, फिर भी यहाँ पर हम लोग कहीं दूर क्षेत्रों से दवाइयाँ लाते थे, डॉक्टर को बुलाते थे, लेकिन हमारे क्षेत्र में ये बंद पड़ा हुआ था। यहाँ पर अगर लोग आते भी तो, लेकिन हमें बंद दिखता था। यहाँ पर कि आवाज़ उठाते गए, लेकिन शासन द्वारा पर कोई भी यहाँ पे यहाँ पर नहीं भेजा गया। तो अभी।
ठीक है। और ये आपका कहना है कि शासन प्रशासन को जितनी भी उनकी स्ट्रेंथ थी, जो भी जितना भी वो कर पाते थे उतना वो कर चुके हैं, परंतु अभी भी देखिए कि ये दरवाजे पे घास जमी हुई है, कोई भी जो पशुपालन विभाग से कोई भी अधिकारी या कर्मचारी यहाँ पर उपस्थित नहीं है ताकि इन लोगों की छोटी मोटी समस्याएं तो दूर हो सके। मैं Ved Prakash UK twenty four and seven news के लिए अपने सहयोगी कैमरामैन दिनेश मेवाड़ी के साथ भीमताल से।